मनीष कश्यप सुबह सुबह पटना सिविल कोर्ट में चले गए थे और जज साहब ने कहा कि आपकी सुनवाई दो बजे होगी। मनीष कश्यप पुलिस वालों के साथ बैठकर इस बात का इंतजार करने लगे कि घड़ी की सुई दो पर कब पहुंचेगी, कब मेरी सुनवाई होगी और कब मेरे भाग्य का फैसला होगा। लेकिन इसी बीच सौ डेढ़ सौ लोग कोर्ट के परिसर में घुसते हैं। मनीष कश्यप जज साहब के उस रूम में बैठे हुए थे। लोग बाहर से शीशे पर धक्का लगा रहे थे, वो मनीष कश्यप को देखना चाहते थे और जब आवाज बढ़ गई तब पुलिस वाले बाहर निकलकर उन लोगों को समझाने का प्रयास करते हैं। पुलिस वाले उनको बताते हैं कि आप हल्ला नहीं कर सकते हैं और उसके बाद भी लोग दुगनी आवाज में हल्ला कर रहे थे। पुलिस वाले अंदर आते हैं, वो कहते हैं कि ये लोग शांत होने का नाम नहीं ले रहे हैं और उसके बाद मनीष कश्यप कहते हैं हम दो मिनट के लिए उन लोगों से कुछ कहना चाहते हैं। मनीष कश्यप को बोला गया ठीक है कह लीजिए। मनीष कश्यप बाहर निकलते हैं, कोर्ट रूम से बाहर नहीं, सिर्फ उनका मुंडी बाहर होता है और कश्यप कहते हैं कि तुम लोग मेरा समर्थन करने आए हो, अगर कानून को हाथ में लोगे तब हमको दिक्कत होगा और अगर तुम लोग चाहते हो कि हम ठीक से रहें तो चुपचाप लाइन में या खड़े हो जाओ या यहां से निकल जाओ। मनीष कश्यप ये कहकर फिर से आकर बैठ चुके थे और महज एक मिनट के अंदर वो सौ डेढ़ सौ लोग वहां से गायब हो गए। इसका मतलब जानते हैं आप? इसका मतलब यह है कि मनीष कश्यप के कहने पर वो लोग वहां से निकल गए जिन लोगों ने पुलिस की बात को अनदेखा कर दिया। कोर्ट में क्या हुआ अब तक आपको कई लोगों ने बताया होगा, शायद ये तस्वीर नहीं दिखाई होगी जहां मनीष कश्यप की आंखों में आंसू है, गले में माला है, पुलिस वाले दोनों तरफ से पकड़े हुए हैं, लेकिन ये मनीष कश्यप हैं जो रोकर भी माला पहनकर भी इस बात का ख्याल रख रहे हैं कि उनके आजू बाजू जो उनके लोग हैं उनका अभिवादन उनको स्वीकार करना है। कोर्ट रूम में क्या हुआ? कोर्ट रूम में यह हुआ कि मनीष कश्यप के लिए जब सुनवाई चल रही थी तब जज साहिबा ने कहा कि अब ये पटना में ही रहेंगे, तमिलनाडु का जो केस है उसका सुनवाई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से होगा। और इसका भी एक किस्सा है। किस्सा यह है कि जब मनीष कश्यप की सुनवाई हो गई, इस बात का ऐलान हो गया कि मनीष पटना के जेल में रहेंगे, तब वो निकल रहे थे और जैसे वो निकले एकदम जोर से हल्ला होने लगा। उसके बाद वकील साहब लोगों ने कहा अगर आप हल्ला करेंगे तो रिकॉल किया जाएगा और हो सकता है कि फैसला बदल दिया जाए। मनीष कश्यप के समर्थक चुप हो गए और जैसे ही कोर्ट रूम से बाहर वो निकलते हैं, वो गाड़ी में बैठते हैं, लमसम डेढ़ किलोमीटर तक लोग दौड़ रहे थे। मनीष कश्यप हाथ जोड़कर सबका अभिवादन स्वीकार कर रहे थे, मानो अगली बार सांसदी का चुनाव लड़ना तो फिक्स ही है। मनीष कश्यप बेऊर जेल में पहुंच गए होंगे जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे, लेकिन एक पत्रकार जो वहां खड़े होकर ये सब कवर कर रहा था उसके लिए ये सब गूज बम्स जैसा था।
रोंगटे खड़े हो रहे थे ये देखकर कि कल तक जो आदमी चिल्ला रहा था किसी सड़क के गड्ढे के लिए, उस आदमी के लिए लोग कोर्ट रूम में आकर चिल्ला रहे हैं, और वो मनीष कश्यप जिसके लिए कहा गया कि ये तो एक अदना सा यूट्यूबर है, उसने अपनी हैसियत जब बताई तब एक साथ सौ डेढ़ सौ पुलिस वाले उसके सुरक्षा में आकर खड़े होने पर मजबूर हो गए। और मजबूरी ऐसी थी कि हाथ जोड़कर वकील साहब कह रहे थे हल्ला मत करिए वरना फैसला पलट जाएगा तो मनीष कश्यप को दिक्कत होगी। मनीष कश्यप का सुनवाई अब यहीं से चलेगा। तमिलनाडु वाले केस में अगर पेशी होनी होगी तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से होगी। और कल बेतिया का दिन और आज पटना का दिन पूरा का पूरा तरीके से मनीष कश्यप के नाम रहा। इस बात के लिए नाम रहा क्योंकि कभी कोई गाड़ी के आगे कूद कर कह रहा था कि आप इसको लेकर जा नहीं सकते हैं, कभी कोर्ट रूम में चिल्लाकर कह रहा था कि जब तक सूरज चांद रहेगा वाला डायलॉग, और मनीष चुपचाप माथा नीचे झुकाकर सबका अभिवादन स्वीकार कर रहे थे। वो बात मेरे जहन से नहीं निकल रही है जब कोर्ट रूम से सिर्फ मनीष का मुंडी निकला, उन्होंने कहा कि आप लोग यहां से निकलिए या फिर लाइन में खड़े होइए, अगर मेरा समर्थन करने आए हैं तो कम से कम कानून मत तोड़िए। और सारे लोग महज 60 सेकंड के भीतर वहां से जा चुके थे। बाकी मनीष दोषी हैं, मनीष दोषी नहीं है, इस पर हम बोलने वाले कोई नहीं है। मनीष क्या है ये तो कोर्ट के फैसला के बाद मालूम पड़ेगा, लेकिन जिस बात को जन समर्थन कहते हैं वो जन समर्थन किसी आदमी को मिलने लगे तो ये आपको मान लेना चाहिए कि कोर्ट उसे दोषी कहे या कोर्ट उसको बरी करे, वो आदमी कभी-कभी उठ जाता है कुछ चीजों से ऊपर, और शायद मनीष उठ चुके हैं। फिर कल मिलेंगे किसी नई खबर के साथ। मेरा नाम प्रशांत है, आप जनता जंक्शन देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।